राम नाम के भज के प्राणी जीवन सफल बनावा मर्यादा पुरशोत्तम की छवियाप निह दे बसावा राम कथा सुना राम कथा श्री राम जै राम जै जै राम आज कि श्री राम कथा मेरा वालो के स्वागत वाओ आज नौरात्री के पहला दिन हा देवी मैया के किरपा रोआ लोग पर होको रोआ लोग के नौरात्री के पुजा पाट सफल होको अईसन कामना हमार बाद काल प्रसंग चलत रहे कि श्रीव जी के वरात आयल वियाह संपन भैल मैना जी भखवान संकर के प्रार्थना के नी कि है बाबा हम जौन ग्यान देवे के रहे बेटी के देद लिबानी है उक्रस से कुनों गलती होई तो रुव अच्छमा करे बिदाई के घड़ी बेटी के मैना जी समझावता रहे जैसे पचीस वर्स पढ़ला का बाद गुरकुल से वे द्यार थी जब अपना घर लो टेलन तो गुर जी लो कुछ खास ग्यान देवेला वोई सही ग्यान मैना जी पारवत्ती जी के देता ने करे हो सदा संग करपद पूजा करे हो सदा संग करपद पूजा नारी नरम पती देवो नदूजा करे हो सदा संग बचन कहत भारे लो चन बारी बचन कहत भारे लो चन बारी पहुरी आई बूर लीन कुमारी पहुरी नाई उर लीन कुमारी करे हो सदा संग करपद पूजा देखे कई लोग के मन में ये प्रस्ण उठेला जमाना वदलल बा लिखल बा कि नारी खातेर पती से बड़ा कोई देवोता रिखे तो पतिखा तिरकेबा सच्चाइत ये बा कि जब विया होला तो विया होते ही लड़की देवी बन जाली लेकिनी ध्यान रही कि विया होते कोनो आदमी देवताना बन जाले कोनो लईकी के विया होई लक्षमी नाम बतवो वो ब्याह होते ही लक्षमी देवी हो जाई सरस्वती देवी हो जाई रंभा देवी हो जाई बकिर कोनो सुनले बनी की रमेश देवता ब्याह होते ही देवता हो गेले मोहन देवता घंश्याम देवता नारी तो पहले ही से देवी वारी और सारा जगतनारी के देवी के रुप में पूजेला यहां मैना जी समझाओ तरी बेटी के संस्कार देतरी उपदेश देतरी विदाई करें से पहले पहली के जमाना में यह सिखाओ ल्याए कि बेटी यहु घर के मर्यादा रखिया वहु घर के मर्यादा रखिया आज से उहे ताहर घरवा जाके वो घर सम्हाल ला एगो घटना याद आ गयल पताना एमे कतना इतिहास बाद संत लोग के मुक्सेम सुन ले बाने हो कि जैपुर राज घराना में एगो बेटी पैदा भैल बेटी भैली माई ओकर मर गयल और राजा बड़ा प्रेम से बड़ा भाव से जिम्मेवारी से बेटी के पालन पसंद केलन बेटी बढ़ भैली तुनकर वियाह करे खातिर दुलहा खोजे लगलन जब बराबरी के खंदान में कुल में दुलहा ना मिले तो तना अपना से छोट घराना में राजघराना में ही बेटी के वियाह करे ले बेटी विदा होके गयली जब वहां पहुँच ली है तो एक दिन कुवर सहाव कहले कितनी हुका भर के लिया वा इतना कहे के बात रहे कि राजकुमारी खिस्या गयली के रे छोटा घराने कि राजकुमार कुवर तु हमरा के हुका भरे खातिर कहता रहा हम तो बढ़का घराना के जैसिंग के बेटी हैं और इतना बात भैल वहां से वो रत महली लोट गयली अपना घर जैसे ही महल के द्वार पर रथ आईल हा राजा जैसे देखने उनका मन में एको डर हो गईल कि हमरा से का गलती हो गईल कि आज हमारा बेटी बिना बुलेले चला इलिविया और उकरा साथे कुमर सहाब भी नई खी जरूर हमरा बिना माई के वेटी के संसकार देव में कुनो कमी रह गल भा जैसे वेटी आईली पुछा तानी राजा साहब कि वेटी बताओ का तक लिप भा कैसे इलुहा तो गतरे की रावर जोनु दमाद भा छोटा घराना के कुमर आज हमार बैजती कदलाग हमरा से वो हुक्का भरे खातिर करलक बताई हम रावर बेटी हुई और वो छोटा घराना के राज कुमार हो वो कैसे हमरा से हुक्का भराई तो राजा साहब कहे लगनी कि बताओ बेटी का कर लियाओ तो तहरी खी सांत होई करली कि सब देश के राजा लोग के बुलाई है और वोह कुमर के बुलाई है और सब लोग के सामने उकरा के बेईज़त करी तो हमरा मन में शानती मिली दने देखिये भाव पत्नी अपना पती के बेईज़त कराओ खातिर अपना बाप से कहा दिया राजा साहब समझ लेलें कि बिना माई के बेटी रह लिया हम ठेक से ना सिखा पए ने अब कुछ सिखावे के पड़ी है देश देश के राजा बुलावल गई लोग और सब राजा के बुला कि वो हो कुवन साहब के बुलावल गई अईले जैसे अईले तो उनकोर जूतवा चुना के राजा साहब लुका देने सभा चलल मिटिंग हो के लागल और ये जरोखा पर बैट के देखा तरी और मन में सुचा तरी कि अब इनकर बेज़ती होई तो हमरा मन का शांती मिले सभा खतम हो गईल बाकिर के हो के बेज़ती ना भईल कुवन साहब जाए लगले तो जात जात में राजा साहब उनकर जूता मंगले लिया के अपना अंगोचा से पोच के उनका चरण में पिना देने ये देख के बेटी बुझ गेली कि जेकर जूता जेकर बाप साफ कर थोकव उकर एक टाइम हुका भर्दव में का दिकत्वा अपना बेवहान से राजा साहब सिखा देने बेटी के सिखा के भेजल जाला दूनों घर समाले के परेलाव करा के लेकिन आज संसकार देवे के ब कि बेटी के भेजे के समय कुछ हैसन सिखा के भेजे के चाही तो जाकि ओ नया घर आवाद करो ये कथा आगे चली एक विराम लियाता श्रीराम जै राम जै जै राम जै राम कथा स्रू राम कथा पहले के जमाना में हमनी के धर्म में कभी तलाक जिसन शब्द ना रहे आज एहुजा तलाक हो जाता जो उन जनम जनम के फेरा लेवी के बात होत रहे पहले आज एको जनम नेखे टिकत इमें बहुत तरह के कारण बहा बकरिये में सबसे महत्परुन कारण इहो लोकता कि घर में संसकार वेटिन के निखे मिलत अहंकार भर के भेजाता बिदाई होता यहां पारवती जी के बिदाई में माई लोग तो रोबे करेला बहीन रोबे करेली लिकिन बाप के भी करेजा फाटेला मरद हुए तो आंक से आसु भले लोर भले ना आओ लिकिन दिल में तो हिर्दे में तो उनका बड़ा तकलीफ हो ला यह को सेट जी हमरा लगे एक दिन आई ले कहले बाबा छो दिन से हम सूतल लेगी हम पुछनी की कहा है निकी सूतत तो कहले के हमरा बेटी के वियाह तै हो गिलबा हम करने आज कर लोग तो एस से निके सूतत की वियाह निके तै हो और आवरा बेटी के वियाह तै हो गिलबा तोर निन निके वक कहे लगनी महा का कि बड़ा छोट लगतफ से हम उकरा के एक-एक समान के ख्याल राखे ने उकरा कुनों तकलीफ मत होखो अब जब वियाह तै हो गिलबा तो मन में ही है हमरा आविला कि दूसरा लोग का लगे जाई, सब लोग नाया होई कि उकर ख्याल राखी, कि उकरा के ख्याई और कैसे उव्यवहार कर पाई, हमरा बेटी कैसे दूसर पराय लोग के साथ जी ही इस सब सोच सोच के हम सूत ना पावे ने जब बेटी के विदाई हो ला, तो सच मुच बड़ा दुखट घटना हो लाई भले नया संसार वसे की खुशी होको लेकिन एक पूरा घर छोड़के अपना भाई बहेन माई बाप के छोड़के जाए के पड़ेला आज यहां पारवती जी विदाः हो तरी हिमाचल प्रदेश के वहां के सब लोग रोर अलबा सब जगे सब के आँख में लोर भर अलबा हर से डोली चलल लाबुनी के कान जारा बाई जीनगी के हर से डोली चलल लाबुनी के कान जारा बाई जीनगी के आए हमनी से दूर होत बाड़ी घर के यादन में मुलात बाड़ी आए हमनी से दूर होत बाड़ी घर के यादन में मुलात बाड़ी तोहरता हर दुला मिल गयल बाड जीनगी के चमल खिल गयल बाड तोहरता हर दुला मिल गयल बाड जीनगी के चमल खिल गयल बाड घर से डोली चलल बबुनी के का नजारा बाई जीनगी के जाचली जान घूंगट में रोवा सारा घर के नगम में दुबोवा बाप के लाज जाए न पाए तु हमेशा जीए मुस्कुराए बाप के लाज जाए न पाए तु हमेशा जीए मुस्कुराए भर से डोली चलल लाबुनी के कान जारा बाई जी नगी के ताहर गोदी भरे मोतियन से नाम जग में चले मोतियन के ताहर गोदी भरे मोतियन से नाम जग में चले मोतियन से हमरा दिल के जिगर के उजाला जाकिया तुझे कोशिव के हवाला घर से डोली चलल लाबुनी के कान जारा बाई जी नगी के कान जारा बाई जी नगी के बिदाई भाईल संकर भगवान पारवती जी के लेके कैलास परवत पहुंचनिया कथा आगे चलत रही एगो छोट बिराम लियाता श्री राम जै राम जै जै राम कैलास परवत पर भगवान भुले नात पारवती जी विराज बने बहुत काल तकवान यवास के निए शो मुखवाले भगवान करतिके जी के जनब भैल भगवान गनेश जी के उतरन भैल जुद में भगवान करतिके जी तरकासुर के बद कदेने बबा गुष्ष्वामी तुलसिदास जी यहां लिखताने जगजान संवुख जन्म कर्म प्रताप पुरसारत महां प्रताप पुरुसारत महा तिही हे तुमेविश के तुसुत कर छरित संचेप ही कहा यह भुमा संभु विवाव जेनर नारिकह ही जिगाव ही अल्यान काज विवाह मंगल सरवदा सुख पाव ही यह भुमा संभु विवाव जेनर नारिकह ही जिगाव ही अल्यान काज विवाह मंगल सरवदा सुख पाव ही सरवदा सुख पाव ही कार्तिके जी के कथा पुरानन में बहुत वरुननबा एस से को स्वामी जी यहां लिखता ने है क्यों कथा संछेप में यहां सुनावल गेल और भगवान संकर जी के और पार्वती जी के बियाह के जी कथा सुनी और गाई उक्रा घरें जब बियाह होई तो हमेशा कल्यानों करोई यह कथा प्रियाग में चल रहा लवा जागबल्कrahण मुनी भरतवाजी के यह कथा सुना रहा लवनी एक्रोड्वाज तु हम रच से पुछलर हलह राम जी के कथा हम तरह के सुना देनी सिव जी के कथा एक रो कारण बा इस संसार में जिस सिव जी के भक्त होई उहे सच्चा राम भक्त होई अई हो जानला कि जिस सच्चा राम भक्त होई उहे संकर भगवान के भक्त हो सकेला गुष्वामी जी लिखनी चोपाई के माध्यम से सिवपद का माला जिन ही रतिला ही सिवपद का माला जिन ही रतिला ही राम ही ते सप ने हुना सुहाई राम ही ते सप ने हुना सुहाई बिनुचल विष्व नाथ पदने हुना आम भगत कर लाक्षने हुना सिवपद को रगुपथी रतिधारी बिनुचल विष्व नाथ पदने हुना बिनुचल विष्व नाथ पदने हुना भगती देखाई पनुकरी रगुपती भगती देखाई उसिवस मारा मही प्रिय भाई उसिवस मारा मही प्रिय ना बिनुचल विष्व नाथ पगने हुना राम भगत कर लच्छन एहुन यगवल क्रशी कहताने कि हे भरद्वाजी बिना चल के बिना परपंच के निर्मल पवित्र भाव से जे शिवजी के पूजा करी उहे सबसे बड़ा रामजी के भक्त हो ला रामजी शिवजी के पूजा करतानी और शिवजी रामजी के पूजा करतानी दोनों लोग एक दूसरा से अलग ने के हो सकता ओ जमाना में जब इक कथा गुस्वामजी लिखनी सूला सो एकतिस स्विवे उगरी सिवभक्त और रामभक्त के बीच में इस चिव विश्णों के वीच में कुछ तकरार, कुछ लडाई चला थोको उकर सामन्ज से बेठाव कहा तिरगो स्वामी जी ऐसन कहिनी ऐसे तो इश्वर एके हो ला सास्त्र में लिखलवा एको सद्विप्राव वहुदा वदनती इस शर्त एके गो बानी ज्यानी लोग अलग-अलग रूप में उनकर वर्णन करेला लोग सुचेला की ब्रह्माजी गो बानी गो विश्णों जी गो वानी गो संकर जी बानी आफ़े रही 33 गोटी देवता लोगवा ठीक बाई सब देवता के अस्तितुवा सब देवता के महिमा बाई तनी ठीक से समझ ली भगवान एकेगो होला जकरा के शक्ती कहाला जकरा के ईश्वर कहाला जकरा के परमात्मा कहाला एकेगो भगवान होले जब उस स्रिष्टी के रचना कर ले जब इस्रिष्टी बने लागेला बने अला पर क्रिया के ब्रम्हा कहल जाला और जब पालन पसन होखे लागेला स्रिष्टी चले लागेले तो एकरे के बिश्णु कहल जाला और जब फेर से उस हमिटाये लागेला तो उकरे के शिव कहल जाला शक्ति एके गुबा परमात्मा एके गुबा नी अलग-अलग कार करत समय अलग-अलग उहां के रूप हो जाला और वही रूप में आदमी पूजे रहा आज की कथा एही जा बिराम ली कौनो मन में जिग्यासा प्रश्णों को रोजगाल जाला रवा लोग पूच सकता नी जोने स्क्रीन पर फोन नंबर और एमेल आइडी चल रहालवा उपर प्रश्ण पूच सकता नी आई आज की कथा समामत करें से पहले हमने भगवान नाम के किर्टन करी हमने साथ साथ रवा लोग बहाव से किर्टन करी जय राम लला जय जनक लली जय जय हनुमत बजरंग बली जय राम लला जय जनक लली जय जय हनुमत बजरंग बली जय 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 हनुमत बजरंग बली झाल झाल